जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री हरिदास। और यहाँ कल से लगातार बारिश हो रही है और बहुत तेज़ बारिश हो रही है। और एक छोटे से लाला भी आए हैं, उनकी मैया गई हुई है तो वो घर पे सेवा के लिए तो वो अभी तक डलिया में ही छुपे बैठे हैं, बहुत छोटे से चुटकू से लाला है। तो वो भोजन वोजन करके अपनी चॉकलेट ली अलग से बैठे हैं। <laughs> तो यहाँ आप मिलिए हमारे प्यारे कन्हैया से, ये देखिए। और यहाँ बैठा है प्यारा केशव, यहाँ हमारा प्यारे, प्यारा प्यारा राधे। और एक भक्त के ना बहुत प्यारे से एक राधे हैं, उनका श्रृंगार हुआ है और वो भी अपने घर जाने वाले हैं। और वो भक्त मतलब मैं ये कहूँगी राधे से थोड़ा सा बड़े ही कहूँगी मैं उनसे, क्योंकि वो थोड़ा उनसे तंदुरुस्त है। और डिट्टो वो उनका जो श्रृंगार हमने किया है वो बिल्कुल राधे के जैसा किया है, क्योंकि वो भक्त चाहते हैं कि बिल्कुल राधे जैसा ही लाला उनको चाहिए। तो उनके दर्शन भी मैं आपको करवाऊंगी। तो यहाँ बैठे हैं प्यारे लड्डू और यहाँ चुटकू। और आज मतलब सुबह से बारिश है, बिल्कुल नहीं रुकी है, रात भर बारिश रही है। मैं तो रात भर सोई ही नहीं हूँ भगवान, इतनी तेज़ गड़गड़ाहट थी कि बस मुझे नींद नहीं आई, आज मैं नहीं सोई हूँ। और चलिए आज हम बात करते हैं बहुत बहुत सुंदर लीला की। और रही खुशखबरी की बात, तो कुछ खुशखबरी जो है वो हम बात के लिए रखते हैं। कारण क्या है कि उसके लिए कुछ चीज़ें हैं, जब प्रभु उसको अलाउ कर देते हैं तो मैं आपको बताती ज़रूर हूँ। हाँ, भले ही वो देर होती है, लेकिन उसके पीछे कुछ ना कुछ प्रभु का तथ्य होता है। वो चाहते हैं कि वो चीज़ तभी पता चले जब उसका सही समय हो। इसलिए मैं उन बातों को आप सबसे थोड़ा सा छिपाती भी हूँ, क्योंकि वो मेरे को मना किया जाता है कि उनको मैं ना बताऊँ, है ना। और यहाँ कल हम गए थे मानसरोवर वाली राधा रानी के दर्शन के लिए, क्योंकि हमें अर्जेंट ही लीला के अनुरूप वहाँ जाना था। उसके बाद हम गए vrindavan. vrindavan प्रभु की कुछ सेवाएं थी जो वो देनी थी, वो भी कंप्लीट की। तो सभी सेवाओं से इस समय हम आ, <laughs> मतलब एक तरह से आ, मुक्त है, क्योंकि वो सेवाएं हो गई, क्योंकि सेवाओं से कभी मुक्त नहीं हुआ जा सकता। लेकिन हाँ, कुछ जिम्मेदारी वाली सेवाएं होती है जिनको सही समय पर करना ज़रूरी होता है, तो वो सब तो कंप्लीट हम कर चुके हैं। और आज देखो गोपाल ना नीचे की तरफ देखे देखे एक तरफ उसने गर्दन की हुई है, पता नहीं कछु कह रहा है वो, लेकिन मैंने कहा पर मोर लीला सुनानी है तो मैं तो जई में लगी हूँ। तो मैं आपको पूरी लीला सुना देती हूँ। और छुटकू लाला को जो है मैं इधर आराम से बिठाती हूँ इनको, एक मिनट, ये लो उधर बिठा दो ज़रा, उनका स्थान बदल दिया है। अब आराम से इनको, इनका इधर ये वीडियो बनवाएंगे, क्योंकि उनका, हाँ ये कंबल भी बदल देना। चलो खुशी उनको उधर बिठा रही हैं। तो चलिए यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं हमारी सुंदर सी प्यारी सी लीला पे, ठीक है।
और आज की जो लीला है वो कल पर आधारित है। तो कल राधा रानी इतनी ज़्यादा खुश थी कि जैसे ही हम मतलब उस स्थान पर पहुँचे जहाँ वो स्थान पर हमें प्रभु को एक बार पहुंचाना था मतलब प्रभु ने हमें पहुंचाना था, कल हम उस स्थान पर पहुँचे। बस थोड़ा सा रिक्त है, बता भी नहीं सकती। तो खैर उसको हम रखते हैं। बाद में मैं बताऊँगी। तो आगे ये होता है कि वहाँ पर कान्हा जी जो है आते हैं और सेविका से कहते हैं कि चलो मुझे दिखा के आओ कि तुम लोग कहाँ गए थे। तो वो कहती है, आपको तो सब पता है कि हम कहाँ गए थे, आप ही ने तो भेजा था, तो आप ये क्यों बोल रहे हो कि आपको नहीं पता है? तो बोले, नहीं नहीं, मुझे नहीं पता है, तुम मुझे बताओ। तो सेविका उनको उस स्थान पर ले जाती है जहाँ पर प्रभु ने सेविका और एक लीला की थी, जहाँ पर वो श्रृंगार कर रहे थे राधा रानी जी का, है ना, उसी जगह पे। तो कान्हा जी कहते हैं कि अरे ये तो वही स्थान है ना? तो वो बोली हाँ ये वही स्थान है कान्हा जी। लेकिन तो कान्हा जी बोले अच्छा तो तुम यहाँ पे आई? बोले कान्हा जी बिना आपकी आज्ञा के मैं यहाँ कैसे आ सकती हूँ, आप ही ने तो भेजा है, तभी तो हम यहाँ पहुँचे हैं। बोले अच्छा अच्छा। बोले कि वैसे भी ये सब तुम्हारी राधा जी कृपा से हुआ होगा, है ना? तो वो बोली हाँ राधा की ही कृपा से हुआ है, सच बात तो यही है, लेकिन आप हमें आशीर्वाद दो ना कान्हा जी कि कुछ हम अच्छा कर पाएँ, कुछ हम अच्छी चीज़ें कर पाएँ। और आप बताइए, आप हमको घर भी नहीं देते हो। अब आप कहोगे कि लीला में घर का ये जो वर्णन होता है ये कुछ ना कुछ कारण से होता है। देखिए घर से तात्पर्य भी बहुत सारे होते हैं, तो वो मैं लीला के बाद में आपको बताऊंगी। तो सेविका कहती है कि कान्हा जी आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो, आप आशीर्वाद भी नहीं देते हो। तो कान्हा जी ने बोला मैं तो आशीर्वाद दे चुका हूँ, लेकिन समय आने पर हर चीज़ हो जाएगी, लेकिन हर चीज़ के लिए प्रतीक्षा करनी होती है और कर्म करना पड़ता है। बिना कर्म के कभी कोई चमत्कार नहीं होता। और जो सोचते हैं कि चमत्कार ऐसे ही हो जाए तो उसके लिए तो भक्ति बहुत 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 भक्ति में विलीन होना पड़ता है, और जो भक्ति कर पाना अब किसी के हाथ में संभव नहीं है। तो सेविका कहती कोई बात नहीं, तो अब कैसे पूरी होगी जो मैं चाहती हूँ? तो वो कहने लगे चलो तुम्हारी राधा के पास चलते हैं, अब तो हम यहीं पे आए हैं, चलो बरसान मतलब मानसरोवर वाली राधा के पास जाते हैं। तो सेविका उनके साथ चली जाती है। तो वो बोली कि कान्हा जी हम वहाँ जा तो रहे हैं, लेकिन आप ना बहुत ख़राब हो। बोले क्यों, मैं क्यों ख़राब हूँ? कि आप ना राधा से जो है, राधा आपसे यहाँ पर भी उसने मान किया था ना, और वो अपने ही उस तालाब में डूब गई थी। तो कान्हा जी कहते क्यों तू पुरानी बातें याद करवा रही है, फिर मेरे सर पे तू मतलब ये चीज़ करवाएगी, इसलिए इस बात को बंद कर, वो बात हो गई है, हम किसी और काम से जा रहे हैं ना, उसी बात को ध्यान रखे, दोबारा से नहीं तो राधा नाराज़ हो जाएगी, इसलिए तो उस बात को याद मत दिलवा। और कान्हा जी उसकी बात पूरी नहीं होने देते और यहीं पे उसको स्टॉप कर देते हैं। और सेविका और ये दोनों जाते हैं। अब वो देखते हैं कि शिला पर, यानी शिला पर एक परछाई दिख रही है जिसके कि केस बनाए जा रहे हैं और केस को कोई सखी बना रही है। सेविका उनको नहीं पहचान पा रही है और वो जाके वहाँ खड़ी हो जाती है। तभी वहाँ पर वो सखी जो है कान्हा जी को देखकर कहती है ले आए गए।
फिर आए गए, अब का काम पड़ेगा तुम्हें? अब काहे को आए हो? तो तभी राधा कहती हैं, जो हमारी प्यारी रानी है, जो देख नहीं रही है, बस उनकी परछाई से महसूस और दिख रहा है कि हाँ वो कुछ कह रही हैं और हल्का हल्का सुनाई दे रहा है। तो वो कह रही हैं, को आओ है? हाँ? तो सखी कहती हैं, बेई, हमारे सामने रहत का vrindavan ware, बेई आए हैं। बोले अच्छा बे आए हैं। बोले हाँ। बोले, कछु काम पड़ो होगा, बे सोना संग आए हैं। बोले अच्छा। तो सोना खुश हो जाती है और वो कहती है, अरे वाह, मुझे जानती है उनकी सखी? बोली हाँ बहन, सब न जाने हम तो। ठीक है। बोली अच्छा लेकिन ना तो सेविका को लगता है कि देख ना राधा, तेरी ये ललिता सखी ना हमेशा मुझसे ऐसे ही बात करती है, जब देखो तब लड़ना चाहती है, मैं लड़ना नहीं चाहती। तो बोली जे ललिता सखी ना है, ये विशाखा है। बोले अच्छा ये विशाखा है, अच्छा पर जे तो ऐसे ही बोल रही। बोले हाँ बहन, जब भी आते हो कछु न कछु मांगवे ही आए होंगे, अब फिर कछु। तो बोली कुछ ना लाल लाडो, अब तू हमें आशीर्वाद दे दे कि तूने कहा था ना कि तू कोई चीज़ करने वाली है, वो चीज़ कर दे, आशीर्वाद दे दे। तो उधर से राधा अपना हाथ जो है ऐसे करके आशीर्वाद वाला हाथ करती है और कहती है ये लो। तो सेविका बोली इससे हो जाएगा ना? वो बोली इस आशीर्वाद का मतलब ये नहीं कि कोई चमत्कार हो जाएगा, लेकिन इस आशीर्वाद का मतलब मांगी हुई विश से भी अधिक है, मतलब आपकी मनोकामना से भी बहुत बड़ी बात होती है। बोली वो कैसे? बोले वो ऐसे कि कभी-कभी हम जो मांग रहे होते हैं शायद उससे भी बड़ी चीज़ या उससे भी बड़ी कृपा इस आशीर्वाद की होती है। भले ही हमने मांगी हुई चीज़ हमें प्राप्त ना हो, लेकिन किसी का दिया हुआ आशीर्वाद मनुष्य को पुण्यवान बनाता है और वही पुण्य उसे प्रभु तक पहुंचाता है। तो वो बोली अच्छा ऐसा है तो मेरा वो आशीर्वाद तू ले ले। वो तो राधा कहती है तू रहने दे, अपना आशीर्वाद तू अपने झोले धर ले। इधर सेविका कान्हा जी को छेड़ने लगती है, कहते लो कान्हा जी आप ले लो मेरा आशीर्वाद। तो वो बोले रहने दे, तू अपना आशीर्वाद अपने पास ही रख ले, ठीक है, वो तेरा आशीर्वाद ना चाहिए। तो बोले क्या कान्हा जी आप भी ना। बोले अब चल चल आशीर्वाद मिल गया ना, अब हम यहाँ से चलते हैं। और वो वहाँ से पुनः लौट आते हैं। लौटने के बाद वहाँ पर कान्हा जी बताते हैं कि आने वाले समय में राधा रानी राधा रानी जी का जो मेन गेट है, अगर जो भक्त गए होंगे उनको पता होगा, और उनका जो मेन गेट है ये गेट भी सब टूटेगा, ठीक है, और वो उसका विस्तार भी काफ़ी बड़ा होगा। इस इसका आ, आ, क्या बोलते हैं, पुनः एक तरह से निर्माण होगा और बहुत भव्य और बहुत अच्छा होगा आने वाले समय में, आने वाले भविष्य में ये बहुत बहुत मतलब विख्यात हो जाएगा। मतलब जिस तरह आज राधा रानी बरसाने वाली हैं, जिस तरह वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में भक्तों का जमावड़ा लगा रहता है, ऐसे ही मानसरोवर वाली राधा रानी जी के यहाँ पर भी व्याख्या मतलब क्या बोलते प्रसिद्धि हो जाएगी और इस तरीके से यहाँ का जो स्थान है ये घिर जाएगा। तो इस तरह से आज का ये विवरण प्रभु ने मानसरोवर वाली राधा रानी के लिए किया, जैसे कि कॉरिडोर के लिए vrindavan में किया था। तो प्यारे भक्तों, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आती है कि हमारे मन के अंदर जो अभिलाषाएँ होती हैं या हमारे मन के जो भाव होते हैं, हम उनको ही लेकर प्रभु से बात कर रहे होते हैं। हर भक्त की बात है ये, किसी एक विशेष की नहीं है, क्योंकि हर मनुष्य के अंदर कोई ना कोई भावना चल रही होती है, लेकिन जिस भावना में कल्याण की बात हो और प्रभु का उसमें साथ हो या प्रभु से जुड़ी हुई वो चीज़ है, तो यकीन मानिए वो जीवन में ज़रूर मतलब फलती है, ज़रूर वो पूर्ण होती है। यहाँ पर प्रभु का बार बार इस बात का कहना कि अगर प्रभु का आशीर्वाद है और जो भक्त प्रभु को लेकर अपने जीवन में चलते हैं, उनकी हर मनोकामना ज़रूर पूर्ण होती है। तो आज की ये सुंदर सी प्यारी सी लीला थी। हाँ, बहुत बड़ी थोड़ा सा है क्योंकि मुझे इस लीला को काट कर बताना पड़ा, क्योंकि मैं पूर्ण खुलकर ये लीला अभी आपको नहीं बता पाई, इसलिए आप इसको शायद पूरी तरह नहीं समझ पाएंगे। तो लेकिन समय आने पर इस लीला को मैं ज़रूर बताऊंगी, जिस दिन इसका उचित समय और सही प्रभु बता देंगे, जैसे ही मैं आप सबके सामने उसको रख दूंगी, ठीक है। और ये तो रही बात लीला की, और अब हम बात करते हैं आगे कि मैं आपको दिखाती हूँ।